हेलो बच्चों, आज हम सुनेंगे tuntuni chidiya और मोर की कहानी। एक बार एक बहुत ही सुंदर गांव था। उस गांव में दो tuntuni चिड़िया रहती थी। वो दोनों बहनें थी। एक दिन दोपहर को वो खेल रही थी, तभी उन्होंने वहां से एक मोर को जाते हुए देखा। वो मोर बहुत ही परेशान दिख रहा था क्योंकि वो अपने घर का रास्ता भूल चुका था। तभी दोनों tuntuni चिड़िया उस मोर के पास पहुंची और उन्होंने मोर को कहा कि हम तुम्हें रास्ता दिखाएंगे, जहां जहां भी हम उड़ेंगे तुम वहीं वहीं चलते रहना। मोर बहुत खुश हुआ। मोर उनके बताए हुए रास्ते पर चलने लगा। जब दोनों tuntuni चिड़िया और मोर थक गए तो जंगल में उन्होंने आराम भी किया और बहुत सी बातें की। वो बहुत ही अच्छे दोस्त बन चुके थे। मोर के घर तक पहुंचते पहुंचते बहुत ही अंधेरा हो चुका था। अब दोनों tuntuni चिड़िया ने मोर को कहा कि बहुत अंधेरा हो गया है मोर भाई, हमें घर को वापस भी जाना है। तब मोर ने दोनों चिड़िया को कहा कि तुमने आज मेरी बहुत सहायता की, बहुत ही कम समय में तुम मेरे कितने अच्छे मित्र बन गए हो, क्यों ना आज तुम मेरे घर ही रुक जाओ। अब तो मेरा घर पास में ही है, हम रात को साथ खेलेंगे और बहुत सी बातें करेंगे। दोनों चिड़िया ने मोर को हाँ कह दिया और उस दिन रात को वो मोर के घर ही रहे। सुबह होते ही दोनों tuntuni चिड़िया ने मोर को अलविदा कहा और अपने घर को निकल गई, परंतु अब वो अच्छे दोस्त बन चुके थे और अब वो मिलते रहते थे। आपको हमारी ये कहानी पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। Bye bye.